एक बार की बात है, जंगल के पास एक घर में कासिम नाम का एक लड़का और उसकी दादी रहते थे। कासिम एक दिन खेल रहा था और खेलते खेलते वो खिड़की के पास आकर बैठ जाता है और वो खिड़की के बाहर देखता है तो उसे एक चुड़ैल नजर आती है जो कि गायब भी हो जाती थी। इसे देखकर वो अपनी दादी से पूछता है,
दादी, क्या वो कोई भूत है जो जंगल में घूम रही है और बहुत डरावनी दिखती है?
क्या भूत? नहीं बेटा, भूत जैसी कोई चीज नहीं होती।
हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। आज की इस Video में मैं बात करने वाला हूं कि आप लोग Dream Stories के टाइप के हॉरर एनिमेशन स्टोरीज को कैसे क्रिएट कर सकते हो। जैसा कि आप लोगों ने अगर Dream Stories के videos वगैरह को देखा होगा तो इसके अंदर एक फीमेल हॉरर कैरेक्टर होती है और वही मेन कैरेक्टर होती है जिसके अराउंड पूरी स्टोरी मूव करती है। तो उस कैरेक्टर को हम किस एनिमेशन ऐप में पा सकते हैं और कैसे हम लोग उस टाइप के एनिमेशन स्टोरीज को क्रिएट कर सकते हैं, उस सब के बारे में मैं आज की इस Video में बात करने वाला हूँ। तो जैसा Video क्लिप आप लोगों ने Video के स्टार्टिंग में देखा है, सेम टू सेम वैसे ही एनिमेशन videos को हम लोग क्रिएट करने वाले हैं। तो Video काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, Video को एंड तक जरूर देखना। तो चलिए यार, बिना ज्यादा टाइम को वेस्ट किए Video को स्टार्ट करते हैं। तो कुछ इस टाइप के एनिमेशन को क्रिएट करने के लिए हमें यहाँ पे तीन चीजें चाहिए। एक है बैकग्राउंड, दूसरा है कैरेक्टर्स और तीसरा है एक एनिमेशन ऐप। तो यहाँ पे जो एनिमेशन ऐप है और कैरेक्टर्स हैं ये हमें एक ही साथ देखने को मिल जाते हैं, यानी जो भी कैरेक्टर्स वगैरह वो हमें एनिमेशन ऐप के अंदर ही पूरी तरीके से एनिमेट वगैरह होकर हमें मिल जाते हैं। तो यहाँ पे हमें सिर्फ बैकग्राउंड वगैरह बनाना रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एक एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहा हूँ जिसका नाम है Ibis Paint X, जिसको आप लोग जानते ही होंगे। तो यहाँ पे हमें टू डी बैकग्राउंड्स वगैरह अगर हम लोग सिर्फ बनाते हैं आइबिस पेंट की मदद से तो बहुत ही ज्यादा टाइम लग जाएगा। इसलिए मैं यहाँ पे एक ट्रिक यूज करूंगा। जो भी यहाँ पे हमारा Pixabay है उसके अंदर हमें बहुत सारे यहाँ पे टू डी एसेट्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, तो उनको हम लोग वहां से डाउनलोड करेंगे कुछ ऐसे एसेट्स वगैरह जिनको बनाने में बहुत ज्यादा टाइम जाता है। और बाकी के जितने भी बैकग्राउंड्स वगैरह हैं वो सब हम लोग Ibis Paint X के अंदर बना लेंगे और दोनों को मिक्स करके एक अच्छा खासा बैकग्राउंड हम लोग यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को Pixabay को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में सर्च बार में ट्री टाइप करना है और यहाँ पे वेक्टर को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आप लोगों को कुछ इस टाइप का ट्री का पीएनजी इमेज देखने को मिल जाएगा, इसको आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। फिर यहाँ पे बुश सर्च करना है और सर्च करने के बाद में स्क्रॉल करना है, कुछ इस टाइप के ग्रास यहाँ के इमेजेस आप लोग को देखने को मिल जाएंगे, उनको आप लोग को डाउनलोड कर लेना है। जैसा कि देख सकते हो मैं यहाँ पे डाउनलोड कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने तीन इमेजेस को कुछ इस टाइप के डाउनलोड किए हैं। इसके बाद में आप लोग को यहाँ पे वुड सर्च करना है। सर्च करने के बाद में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है, कुछ इस टाइप का वुड आप लोग को देखने को मिल जाएगा, इसको भी आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में आप लोग को दोबारा से यहाँ पे सर्च करना है स्टोन और इसके बाद में आप लोगों को थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और कुछ इस टाइप के स्टोन्स वगैरह आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, कोई सा भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद में आप लोग को स्टूल सर्च करना है और इसके बाद में स्क्रॉल करते हुए कुछ इस टाइप के टू डी स्टूल को मैं यहाँ पे डाउनलोड कर ले रहा हूँ। फिर यहाँ पे मैं डोर सर्च करता हूँ और इसके बाद में आप लोगों को थोड़ा सा स्क्रॉल करना और काफ़ी ज़्यादा डोर्स के बाद आप लोगों को ये डोर देखने को मिल जाएगा जो कि काफ़ी सिंपल सा डोर है, इसको भी आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है।
Pixabay से सभी चीज़ों को डाउनलोड करने के बाद में अब बाकी चीज़ों को बनाने के लिए आप लोगों को Ibis Paint X application को ओपन करना है।
ओपन करने के बाद में कुछ इस टाइप का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। प्लस पे क्लिक करके आप लोगों को सिंपली फोर के साइज़ को आप लोगों को सिलेक्ट करना है सिक्सटीन इस टू नाइन रेशियो में। फिर यहाँ पे आप लोगों को कलर को यहाँ पे ब्लू कलर पे सिलेक्ट करना है
और कुछ इस टाइप के शेप्स वगैरह को आप लोगों को डिज़ाइन करना है। जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे आप लोग को रेक्टेंगल सा कुछ इस टाइप से यहाँ पे बेड टाइप सा आप लोग को यहाँ पे एक स्ट्रक्चर को डिज़ाइन करना है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा डार्क ब्लू सेम उसी कलर का लेकर कुछ इस टाइप से नीचे भी कुछ इस टाइप से आप लोग को ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। फिर यहाँ पे मैं यहाँ पे जो भी लाइन्स है उनको मैं अच्छे से कुछ इस टाइप से एडजस्ट कर लेता हूँ सेम कलर के साथ में। और इसके बाद में आप लोग को क्या करना है, सिंपली यहाँ पे आप लोग को बकेट को चूज़ करना है और आप ये फिल कर देना है कलर्स को, ठीक है। तो यहाँ पे मैं नीचे वाले डार्क कलर को भी सेलेक्ट करके सिंपली बकेट में जाकर इसको फिल कर देता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं आप लोग को लेयर्स में जाना है और यहाँ पे अल्फा लॉक को सिंपली ऑन कर देना है। और इसके बाद में आप लोग को कुछ इस टाइप से यहाँ पे कलर जो यहाँ पे लाइट ब्लू कलर है उसको यूज़ करके आप लोग को कुछ इस टाइप से यहाँ पे डिज़ाइन वगैरह नीचे वाले डार्क कलर में कुछ इस टाइप से आप लोग को डिज़ाइन करने है, ठीक है। फिर डार्क कलर को सिलेक्ट करके कुछ इस टाइप से स्ट्रक्चर्स वगैरह आप लोग को बिल्ड करने, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। और ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा लुक ऐड करता है। इसके बाद में आप लोगों को ब्रश के टाइप में जाना है और यहाँ पे आप लोगों को सिंपली एयर ब्रश को सिंपली सेलेक्ट करना है, ठीक है। और कलर को थोड़ा सा यहाँ पे आप लोगों को डार्क कर देना है, अल्फा यहाँ पे लॉक ऑन होना चाहिए। और इसके बाद में ऊपर की तरफ में आप लोग कुछ इस टाइप से यहाँ पे डार्क शेडोज वगैरह को कुछ इस टाइप से आप लोग ऐड कर सकते हो, ठीक है।
डार्क
इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, कुछ इस टाइप से यहाँ पे वुड टाइप के कलर को आप लोगों को सिंपली सेलेक्ट करना है और यहाँ पे नॉर्मल ब्रश को सिंपली सेलेक्ट करना है। और इसके बाद में नीचे आप लोगों को कुछ इस टाइप से यहाँ पे जो बेड का पैर है उसको हम लोग यहाँ पे सिंपली ऐड करते हैं, ठीक है। कुछ इस टाइप से आप लोग सिंपली ऐड कर सकते हो। और इसके बाद में जो डार्क ब्लू का कलर है उसको सेलेक्ट करके आप लोग को इसको अच्छे से यहाँ पे फिलअप कर देना है, ठीक है, जैसा कि देख सकते हो। इसके बाद में आप लोग को एक न्यू लेयर को ऐड करना है।
इसके
इसके बाद में इसके अंदर आप लोग को पिंक कलर के पिलो को डिजाइन करना और पिंक कलर को फिल कर देना है इसके अंदर। फिर यहाँ पे आप लोग को लेयर्स में जाकर अल्फा लॉक को ऑन कर देना है और सेम यहाँ पे डार्क पिंक करके आप लोग को कुछ इस टाइप से एजेस वगैरह पे यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा डार्क या फिर व्हाइट कर देना है। फिर यहाँ पे आप लोग का ये बेड रेडी हो जाएगा, इसको आप लोग सेव कर सकते हो।
इसके बाद में
दोबारा से आप लोग को प्लस पे क्लिक करके सेम यहाँ पे रेशियो में सेम क्वालिटी के साथ में एक न्यू पेज को ओपन करना है। फिर यहाँ पे ब्रश टूल को नॉर्मली यूज करके आप लोग को ड्राइंग टूल को सबसे पहले यहाँ पे स्ट्रेट लाइन पे सिंपली शिफ्ट करना है और कुछ इस टाइप से यहाँ पे वुड कलर को सिंपली दोबारा से चूज करके आप लोगों को कुछ इस टाइप के स्ट्रक्चर को आप लोग को बिल्ड करना है। जैसा कि देख सकते हो मैं यहाँ पे एक विंडो बना रहा हूँ। फिर इसी कलर का एक डार्क वर्जन में यूज करके कुछ इस टाइप के इसके बीच में यहाँ पे मैं रॉड को ऐड कर दे रहा हूँ। इसके बाद में इसके कॉर्नर्स को मैं अच्छे से इरेज कर देता हूँ, जैसा कि देख सकते हो चारों कॉर्नर्स को। और इसके बाद में इसका जो रॉड है उसके लिए मैं यहाँ पे सेम यहाँ पे जो वुड का कलर है उसको मैं सेलेक्ट करके सिंपली इसके रॉड को अच्छे से यहाँ पे इसके अंदर फिलअप कर देता हूँ, ठीक है, जैसा कि देख सकते हो। अब इसके बाद में मुझे क्या करना है, अल्फा लॉक को सिंपली ऑन करना है और यहाँ पे सिंपली एयर ब्रश को यूज़ करके थोड़ा सा लाइट कलर यूज़ करके सिंपली यहाँ पे मैं लाइट कलर को सिलेक्ट कर देता हूँ। आप लोगों को विंडो के एजेस पे कुछ इस टाइप से यहाँ पे पेंट कर देना है, ठीक है। सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पे थोड़ा सा डार्क कलर यूज़ करके जो भी यहाँ पे रॉड्स वगैरह है उनके अंदर भी कुछ इस टाइप से ब्रश का यूज़ कर देता हूँ। और इसके बाद में हमारा ये विंडो का पीएनजी भी रेडी हो चुका है। इसके बाद में दोबारा से आप लोग को एक न्यू पेज को सेम उसी रेशियो के साथ उसी क्वालिटी के साथ ओपन करना है और सेम उसी वुड कलर के साथ में आप लोगों को कुछ इस टाइप से यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाना है, जैसा कि आप लोग देख सकते हो। इसके अंदर मैं जो यहाँ पे दरवाजे को फिट करने के लिए जो वुड चाहिए होता है उसको डिजाइन कर रहा हूँ, जैसा कि देख सकते हो। और अल्फा लॉक को ऑन करके मैंने सेम तरीके से यहाँ पे लाइट येलो कलर को यूज़ करके अच्छे से पेंट कर दिया है। फिर मैं इसको सेव कर लेता हूँ।
और इसके
इसके बाद में मैं यहाँ पे नेक्स्ट इमेज में एक टेरेन को यहाँ पे बिल्डअप कर रहा हूँ, जैसा कि देख सकते हो मैंने कुछ इस टाइप की ग्रीन लाइन को सिंपली यहाँ पे ड्रॉ किया। फिर यहाँ पे मैं बकेट को यूज़ करके यहाँ पे फिल कर देता हूँ कुछ इस टाइप से, यहाँ पे आप लोगों को मीडो जैसा कुछ देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे मैं ऊपर की तरफ यहाँ पे ब्रश का इस्तेमाल करके कुछ इस टाइप से यहाँ पे स्ट्रक्चर में बना दे रहा हूँ, ठीक है। फिर यहाँ पे एक न्यू लेयर को ऐड करके मैं इसके अंदर सिंपली ब्लू कलर को कुछ इस टाइप से यहाँ पे फिल कर दे रहा हूँ और अच्छे से यहाँ पे वाइट एयर ब्रश को थोड़ा सा ऐड कर देता हूँ। फिर यहाँ पे देख सकते हो मैंने इन दोनों को जब मिक्स किया है और यहाँ पे मैं तो इन दोनों को मिक्स करने के बाद में कुछ इस टाइप से इमेज आप लोगों का देखने को मिलेगा।
फिर यहाँ पे देख सकते
इसको आप लोगों को सिंपली सेव कर लेना है। इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, एक न्यू लेयर को ऐड करना है और इसके अंदर आप लोग को सिंपली ब्लैक कलर को फिल कर देना है और कुछ इस टाइप से मैं यहाँ पे सिंपली क्लाउड्स वगैरह ऐड कर देता हूँ। फिर सिंपली पॉइंट करके कुछ इस टाइप से स्टार्स वगैरह को क्रिएट करना है और इसके साथ में अगर आप लोग मिक्स करोगे उस ग्रीन मीडो को तो आप लोग को यहाँ पे एक नाइट इमेज देखने को मिल जाएगा। मैं दोनों को सेव कर लेता हूँ। इसके बाद में सेम तरीके से आप लोग को एक न्यू यहाँ पे प्रोजेक्ट को ओपन करना है। इसके अंदर आप लोग को एक हाउस को बिल्ड करना है, जैसा कि देख सकते हो मैं कुछ इस टाइप से बिल्ड कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं दो कलर्स को यूज करके एक लाइट येलो और यहाँ पे एक डार्क येलो। इसके बाद में मैंने कलर्स को फिल कर दिया है और इसके बाद में आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे एक ब्रिक जैसा कुछ यहाँ पे आप लोग को स्ट्रक्चर बनाना है, जैसा कि देख सकते हो मैं यहाँ पे ऑरेंज कलर में बना रहा हूँ। फिर यहाँ पे ऑरेंज कलर से मैं इसके अंदर फिल कर देता हूँ। फिर यहाँ पे अल्फा लॉक को ऑन करके आप लोग को सिंपली एक डार्क यहाँ पे ऑरेंज कलर को यूज़ करके सिंपली इसके एजेस पे एयर ब्रश से आप लोग को थोड़ा सा पेंट कर देना है, ठीक है, कुछ इस टाइप से एजेस पे, ठीक है। और ऊपर की तरफ आप लोग थोड़ा सा वाइट भी ऐड कर सकते हो, जैसा कि देख सकते हो। और इसके बाद में एक ब्रिक जैसा ये स्ट्रक्चर रेडी हो जाएगा। इसको आप लोग को सिंपली सेव कर लेना है।
अब Ibis Paint से सब चीज़ों को बनाने के बाद में हम इन सबको मिक्स करके Background बनाने के लिए आप लोग को सिंपली Pixellab को ओपन करना है।
तो आप लोगों को सिंपली Pixellab को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में एक ब्लैंक पेज को सिलेक्ट करके सिंपली आप लोगों को यहाँ पे साइज़ को sixteen is to nine ratio में कर लेना है। और इसके बाद में आप लोगों को कुछ इस टाइप से डे यहाँ पे मीडो वाले सीन को सिंपली इंपोर्ट करना है। और इसके बाद में जो हमारा ट्री था जो हमने Pixabay से डाउनलोड किया था उसको इंपोर्ट करना है। और सिंपली कॉपी करते हुए आप लोगों को कुछ इस टाइप से यहाँ पे एक फॉरेस्ट को बिल्ड कर लेना, ठीक है, जैसा कि देख सकते हो। और ट्रीज़ वगैरह को अच्छे से यहाँ पे आप लोग को एडजस्ट करना है। और इसके बाद में यहाँ पे आप लोग को सिंपली जो हमारा बुश वगैरह था उसको सिंपली आप लोग को ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट को एडजस्ट करके सिंपली यहाँ पे एंड पे कुछ इस टाइप से ऐड कर देना है, ठीक है। फिर यहाँ पे दोनों को यहाँ पे बैक पे कर देना है, यानी लेयर्स को थोड़ा सा बैक पे कर देना है। फिर कुछ इस टाइप से यहाँ पे आप लोग का इमेज रेडी हो जाएगा, ठीक है। ट्रीज वगैरह को आप लोग अच्छे से एडजस्ट कर दो और यहाँ पे मीडोज वगैरह को ऐड करने के बाद में आप लोग का एक सिंपल इमेज रेडी हो जाएगा। फिर अगर रात वाले सीन को यानी इस इमेज को अगर आप लोग ऐड करोगे तो सिंपल सा एक नाइट इमेज आप लोगों का यहाँ पे भी रेडी हो जाएगा सिंपली।
और इसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, सिंपली यहाँ पे ट्रीज़ वगैरह को इधर उधर करके आप लोगों को दो तीन इमेजेस वगैरह को और बिल्ड कर लेना है। यहाँ पे मैं बुशेस वगैरह को कॉपी करके थोड़ा सा और एक्स्ट्रा ऐड कर ले रहा हूँ और ट्रीज़ वगैरह को मूव कर देना है। इसके बाद में जो हमारा वुड था उसको भी मैं यहाँ पे सिंपली इंपोर्ट कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे एक स्पेशल सीन है ये। तो इसके अंदर मैं यहाँ पे एक बुश को कॉपी करके सिंपली इसके नीचे कर दे रहा हूँ और ये हमारा इमेज रेडी हो चुका है, ठीक है। और आप लोग अपने स्टोरी के अकॉर्डिंग अलग अलग इमेजेस वगैरह को क्रिएट कर सकते हो। जैसा कि देख सकते हो मैं ट्रीज़ वगैरह को अच्छे से इधर उधर करके एक न्यू इमेज को यहाँ पे मैं सिंपली जनरेट कर ले रहा हूँ। इसी तरीके से देख सकते हो इस नेक्स्ट इमेज में यहाँ पे मैं थोड़ा सा ट्री वगैरह को कम कर दे रहा हूँ और हमारा ये यहाँ पे एक नेक्स्ट इमेज रेडी हो चुका है, ठीक है। इसके बाद मैं हाउस के इंडोर का सीन मैं यहाँ पे क्रिएट करने लगा हूँ। तो एक न्यू प्रोजेक्ट को क्रिएट करके मैं यहाँ पे सिंपली शेप्स को क्रिएट करता हूँ। शेप्स की साइज़ को थोड़ा सा आप लोगों को बड़ा कर देना है। इसके बाद मैं इसके कलर को मैं यहाँ पे सिंपली लाइट येलो कर देता हूँ, जैसा कि आप लोग देख सकते हो सिंपली लाइट येलो मैंने चूज़ किया है। इसके बाद में सेम शेप को आप लोगों को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद में थोड़ा सा यहाँ पे इसके अंदर डार्क येलो कलर को सिंपली आप लोगों को चूज़ करना है। यहाँ पे मैं सिंपली डार्क येलो को मैं यहाँ पे मैं सिंपली चूज़ करता हूँ, जैसा कि देख सकते हो मैंने थोड़ा सा डार्क येलो कर दिया है। और इसके बाद में यहाँ पे बगल में कुछ इस टाइप से आप लोगों को एडजस्ट करना है अच्छे से। और यहाँ पे इसी को कॉपी करके आप लोगों को थोड़ा सा एकदम डार्क ब्लू कलर को सिंपली इसके अंदर आप लोगों को एडजस्ट करना है, जैसा कि देख सकते हो एक डार्क ब्लू कलर मैंने सिंपली यहाँ पे ऐड कर दिया है, ठीक है। सिंपली डार्क कर देता हूँ और ओके पे क्लिक। और इसके बाद में थ्री डी रोटेट में जाकर कुछ इस टाइप से आप लोग को यहाँ पे सिंपली टेरेन जैसा आप लोग को सिंपली यहाँ पे इसको रोटेट करना है और नीचे ऐड कर देना है। फिर यहाँ पे जो हमने बेड क्रिएट किया था उसको हमने सिंपली इंपोर्ट करना है और अच्छे से यहाँ पे एडजस्ट करके सिंपली ऐड कर देना है, ठीक है। और पर्सपेक्टिव टूल का इस्तेमाल करके मैं थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्टमेंट कर देता हूँ। इसके बाद में मुझे यहाँ पे विंडोज़ को ऐड करना है जो हमने क्रिएट किया था। और इसके बाद में प्लस पे क्लिक करके कुछ इस टाइप के यहाँ पे जो फॉरेस्ट का इमेज है उसके अंदर आप लोग को थोड़ा सा क्रॉप करके कुछ इस टाइप से आप लोग को विंडो के नीचे आप लोग को एडजस्ट कर देना है कुछ इस टाइप से, ठीक है। फिर यहाँ पे मैं इस टूल को जो हमने डाउनलोड किया था उसको मैं यहाँ पे सिंपली कॉर्नर पे एडजस्ट कर देता हूँ और थोड़ा बहुत इसके ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट को भी आप लोग को एडजस्ट कर देना है। फिर यहाँ पे आप लोग को डोर का जो यहाँ पे हमने मॉडल बनाया था कुछ इस टाइप से उसको आप लोग को इम्पोर्ट करना है और अच्छे से एडजस्ट करना है। फिर यहाँ पे डोर के यहाँ पे जो हमने इमेज को डाउनलोड किया था Pixabay से उसको इंपोर्ट करके कुछ इस टाइप से फिल कर देना है इसके अंदर, ठीक है। और इसके बाद में आप लोगों का यहाँ पे एक इमेज रेडी हो जाएगा, इसको आप लोगों को सिंपली सेव कर लेना है। फिर डोर को थ्री डी रोटेट करके मैं यहाँ पे सिंपली जैसा कि देख सकते हो और इसको मैं यहाँ पे बगल पे सिंपली ऐड कर देता हूँ। और इसके अंदर आप लोग को सेम यहाँ पे फॉरेस्ट का इमेज को कुछ इस टाइप से पोर्ट्रेट में सिंपली क्रॉप करके आप लोग को सिंपली डोर के पीछे कुछ इस टाइप से अच्छे से एडजस्ट करते हुए सिंपली इसको यहाँ पे ऐड कर देना, ठीक है। मैं यहाँ पे सिंपली नीचे कर देता हूँ इसके लेयर को और ये भी एक नया इमेज रेडी हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरीके से आप लोग को जो यहाँ पे डे वाले फॉरेस्ट के सीन को आप लोगों ने क्रॉप किया था, इसी तरीके से नाइट वाले को क्रॉप करके आप लोग को इसके यहाँ पे डोर के पीछे और विंडो के पीछे एडजस्ट कर देना है, जैसा कि देख सकते हो। और इसके बाद में विंडो के लिए भी मैं यहाँ पे कुछ इस टाइप से यहाँ पे नाइट वाले फॉरेस्ट को कॉपी करके या फिर क्रॉप करके मैं सिंपली यहाँ पे यहाँ पे विंडो के पीछे सिंपली एडजस्ट कर देता हूँ, ठीक है।
और इसके लेयर को मैं नीचे कर देता हूँ और ये भी इमेज हमारा रेडी हो चुका है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप लोग को इमेजेस वगैरह को रेडी कर लेना है। इसके बाद में आप लोग को Background Eraser को ओपन करना है, लोड अ फोटो पे जाना है और सिंपली यहाँ पे जो हमारा हाउस का इमेज था इसके अंदर ब्रिक को आप लोग को अलग कर देना है और यहाँ पे बाकी पोर्शंस को इरेज करना है और इस इमेज को रेडी कर लेना है। फिर सेम तरीके से आप लोग को एक ब्लैंक सीन में सिक्सटीन टू नाइन रेशियो में न्यू इमेज को क्रिएट करना है और यहाँ पे मैं नाइट वाले मीडो सीन को सिंपली इंपोर्ट कर रहा हूँ और इसके अंदर कुछ इस टाइप से मैं यहाँ पे सिंपली इस टाइप के यहाँ पे क्यूब को मैं सिंपली क्रॉप करके सिंपली एडजस्ट करता हूँ। फिर यहाँ पे जो ब्रिक वाला हमने यहाँ पे इमेज इरेज किया था उसको आप लोगों को कुछ इस टाइप से कॉपी करते हुए सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे एक छत टाइप सा बना देना है। ये हमारा हाउस रेडी हो चुका है। फिर इसके अंदर आप लोग को क्या करना है, जो हमारा यहाँ पे विंडो का सीन था उसको आप लोगों को बाहर से सिंपली कुछ इस टाइप से ऐड करना है और यहाँ पे डोर वाले कुछ इस टाइप के मॉडल को ऐड कर देना जो हमने क्रिएट किया था। इसके बाद में जो एक्चुअल डोर का इमेज है उसको भी मैं सिंपली इंपोर्ट करके एडजस्ट करते हुए सिंपली इसके ऊपर ऐड कर देता हूँ जो हमने मॉडल को क्रिएट किया था। और यहाँ पे जो भी रॉक्स वगैरह हैं उनको मैं यहाँ पे सिंपली इंपोर्ट करके सिंपली एडजस्ट कर देता हूँ यहाँ पे। साथ ही साथ जो ट्री का इमेज है और जो भी बुशेस वगैरह का इमेज हम लोगों ने डाउनलोड किया था उसको भी इंपोर्ट करके आप लोगों को यहाँ पे एडजस्ट कर देना ताकि थोड़ा सा अच्छा सीन रेडी हो जाए। तो यहाँ पे मैं बुशेस वगैरह को सबसे पहले ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट इनके एडजस्ट कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा यहाँ पे ब्राइट लगने लगे और इनको आप लोग को पेड़ के पीछे और यहाँ पे हाउस के पीछे भी अच्छे से एडजस्ट कर देना है और लेयर्स वगैरह को बैक कर देना है, ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पे डोर को आप लोग को थ्री डी रोटेट करके ओपन कर देना है और अंदर के सीन वगैरह को भी थोड़ा सा आप लोग क्रिएट कर सकते हो। और ये देख सकते हो हमारा एक यहाँ पे सीन रेडी हो चुका है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सिंपली एक डार्क येलो कलर का सिंपली एक छोटा सा शेप को मैं क्रिएट कर रहा हूँ, इसके कलर को थोड़ा सा डार्क येलो कर दे रहा हूँ और यहाँ पे विंडो के पीछे मैं इसको सिंपली सेट कर देता हूँ और ये इमेज हमारा रेडी हो चुका है। इसी के साथ साथ अगर आप लोग चाहो तो सिंपली डोर को क्लोज करके भी एक सीन ले सकते हो। मैं यहाँ पे डे लाइट कंडीशन में एक यहाँ पे डोर क्लोज्ड कंडीशन में एक इमेज को सिंपली क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है।
तो इस Video में इतना ही। अब एनिमेशन को हम लोग नेक्स्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे।